मोती कभी किनारे पर खुद नहीं आते उन्हें पाने के लिए समंदर में उतरना ही पड़ता है जादा समस्दार और मुर्ख में जादा अंतर नहीं होता ये दोनों ही किसी की नहीं सुनते रिष्टों को वादों और कस्मों की जरूरत नहीं होती छोड़ने वाले कसमे खाकर भी छोड़ देते हैं और निभाने वाले बिना वादे के भी निभा जाते हैं आपके पास दो रास्ते हैं एक पीछे मुरना और पश्तावा करना दोसरा आगे की ओर चलना और खोद की खोज करना एक बहतरीन इंसान के रूप में नजर अंदाज करो उन लोगों को जो आपके पीठ पीछे आपकी बात करते हैं जिन लोगों का वेवहार अच्छा और दिल छूलेने वाला होता है उनके लिए दुआएं अपने आप निकला दिये गलते मानने के लिए बहादूर होना पड़ता है और बहस करने के लिए बत्तमीज इंसान अपने अच्छे वक्त में अपना घमंड दिखाता है लेकिन बुरे वक्त में इसका अंजाम दिखता है जो गुजर चुका है उसे पीछे मुड़ कर कभी मत देखो वरना जो आपको मिलने वाला है उसे भी खोदोगे अच्छे दिन सिर्फ बैठे रहने से नहीं आते उन्हें लाने के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है कभी किसी को दुख मत देना क्योंकि दी हुई चीज एक दिन हजार गुना होकर वापस लोडती है जिन्दगी में वक्त का खास होना जरूरी नहीं है बलकि खास के लिए वक्त होना जरूरी है अपने बुरे वक्त का शुक्रिया अदा कीजिए क्योंकि उसे ने आपको मजबूत बनाया है याद रखना इनसान हमेशा तकलिफ में ही सीखता है खुशी में तो वो पिछले सबक भी भूल जाता है याद रखना बदलता वक्त और बदलते लोग कभी किसी के नहीं होते हालात वो ना रखो जो होसलों को बदल दे बलकि होसले वो रखो जो हालात बदल दे मेहनत के आगे किसमत की इतनी आउकाद नहीं कि वो आपके सपने पूरी ना होने दे पैसा और प्यार बस उनहीं को दो जो वो आपको वापस दे सके जिस दिन हम ये समझ जाएंगे कि सामने वाला गलत नहीं है सिर्फ उसकी सोच अलग है उस दिन जीवन से सारे दुख मिटे जाएंगे बेशक दूसरों की इज़्यत करो पर खुद को कभी जलील मत होने देना जीवन में गलतियां कीजिए वो दो सबसे होती हैं पर किसी के साथ गलत मत कीजिए कभी किसी के छोड़ जाने पे चिंता मत करना क्योंकि गलत लोगों को जाना पड़ता है ताकि आपकी जिन्दगी में सही लोग आ सके किसी की जिन्दगी में अगर आपको बार बार जलील किया जाता है तो उसकी जिन्दगी से ऐसे निकल जाओ जैसे कि आप कभी थे ही नहीं जो आप से रिष्टा कम और गुरूर जादा रखे ऐसे लोगों को दिल से दूर ही रखना अगर सुखी जीना चाहते हो दूसरों की कही बातें दिल पर लगाना छोड़ दो